हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार LDC exam के लिए मैथ्स की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं। और हमारे मैथ्स की क्लासेस के अंतर्गत हम पढ़ रहे थे दोस्तों किसके बारे में, तो हमने सबसे पहले पढ़ा था गुणनखंड, फिर बहुपद के गुणनखंड के बारे में पढ़ा था। एक सेकेंड, हाँ, तो हमने सबसे पहले पढ़ा था गुणनखंड, फिर बहुपद के गुणनखंड, समीकरण, दो चरों वाले रैखिक समीकरण, द्विघात समीकरण, लघुगणक के बारे में। उसके बाद में अपन ने पढ़ा था एक बिंदु पर बनने वाले कोण और रेखाएं, सरल रेखीय आकृतियां, त्रिभुजों की सर्वांग समता, समरूप त्रिभुजों के बारे में, कार्तीय निर्देशांक पद्धति के बारे में, दो बिंदुओं के मध्य की दूरियों के बारे में और दो बिंदुओं के मध्य की दूरियों का जो आंतरिक और बाह्य विभाजन होता है उसको भी हमने कंप्लीट कर लिया था। ठीक है, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ये वाला पोर्शन, कौन सा दोस्तों, तो समतल आकृतियों का क्षेत्रफल, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे आयत, वर्ग, त्रिभुज, समलंब चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, वृत्त, इन सभी का जो एरिया होता है, इन सभी का क्षेत्रफल होता है उसके बारे में। उसके बाद में अपन पढ़ेंगे घन, घनाभ, गोले, शंकु और बेलन के पृष्ठीय क्षेत्रफल और उनके आयतन के बारे में। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो चलिए दोस्तों, आज अपनी कॉपी में आप टॉपिक डालेंगे क्षेत्रमिति के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो ये आपका सरल, अ, समतल आकृतियों का क्षेत्रफल और वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल वाला ये पूरा पोर्शन है, उसे आप क्षेत्रमिति यानी मेंसुरेशन कह सकते हो। तो आप अपनी कॉपी में हेडिंग डालिए क्षेत्रमिति, क्षेत्रमिति मेंसुरेशन के बारे में अपन बात करेंगे। अब अगर बात की जाए मेंसुरेशन की या क्षेत्रमिति की, तो इसके अंदर अपन सबसे पहले पढ़ेंगे किसके बारे में दोस्तों, तो सबसे पहले अपन पढ़ लेते हैं सबसे सिंपल आकृति जो कि है आयत। क्या है? आयत के बारे में। आयत को इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो आयत को इंग्लिश में कहते हैं रेक्टेंगल। ठीक है, तो रेक्टेंगल के बारे में अपन पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले जो भी आकृति अपन पढ़ेंगे उसका शेप तो पता होना चाहिए, तो हम सबसे पहले इसकी आकृति का शेप बना देंगे। ये लीजिए, ये हाँ, तो ये 9 सेंटीमीटर है और 5 सेंटीमीटर के हिसाब से बना दिया है। ये है अपना क्या, रेक्टेंगल। इस रेक्टेंगल के अंदर जो ये चारों कोने होते हैं, इन चारों कोनों पर 90 डिग्री का कोण बनता है। कितना कोण बनेगा? 90 डिग्री का। ठीक है, ये 90 डिग्री का कोण होगा। एक तो ये बात याद रखनी है। साथ ही साथ ये जो होगी ये अपनी लंबाई होगी, ठीक, ये जो है चौड़ाई है, क्या है? चौड़ाई है। तो लंबाई और चौड़ाई अपन को पता चल गई। और इसके अंदर ये जो आप क्रॉस में बनाएंगे यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये क्या है? तो ये है विकर्ण। क्या है? विकर्ण है। समझ में आ गई बात? डायगोनल है, ठीक है। तो आयत के चारों कोण 90 डिग्री होते हैं, एक बात याद रखना। फिर इसके अंदर लंबाई चौड़ाई क्या है वो पता होनी चाहिए और विकर्ण क्या होता है वो पता होना चाहिए। अब बात करते हैं इसके क्षेत्रफल की। तो आयत का क्षेत्रफल, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुणा चौड़ाई। समझ में आ गई बात? तो आयत का क्षेत्रफल क्या है? लंबाई गुणा चौड़ाई। अगर बात की जाए इसके परिमाप की, तो इसका परिमाप क्या होता है? तो इसका परिमाप होता है दो गुना लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। और अगर इसके विकर्ण की बात की जाए तो इसके विकर्ण की जो लंबाई होगी वो क्या होगी? तो विकर्ण की लंबाई हो जाएगी अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। क्लियर है बात? तो आयत के चारों कोण 90 डिग्री होंगे, इसका क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होगा, इसका परिमाप होता है दो गुना लंबाई प्लस चौड़ाई। और आयत का विकर्ण अगर पूछा जाता है तो हम कैसे निकालेंगे? अंडर रूट लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर। क्लियर है? और आपको इसके साथ में एक पॉइंट ये भी याद रखना है कि आयत के अंदर दो विकर्ण बनेंगे तो ये दोनों विकर्ण बराबर होते हैं। तो आप ये पॉइंट लिखेंगे कि आयत के विकर्ण बराबर होते हैं और एक दूसरे एक दूसरे को समद्विभाजित, एक दूसरे को क्या करते हैं? समद्विभाजित करते हैं। समझ में आ गई बात? क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो आयत यानी रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के चारों कोण 90 डिग्री, इसके अंदर दो विकर्ण बनेंगे, वो दोनों विकर्ण बराबर होते हैं और एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी बराबर भागों में बांटते हैं। इसके क्षेत्रफल कितना है? तो लंबाई गुणा चौड़ाई। परिमाप कितना है? तो दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। आयत का विकर्ण कितना होता है? तो अंडर रूट लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर। क्लियर है?
ये आयत हुआ अपना यहाँ पर कंप्लीट। आयत के बाद में दूसरी आकृति अपने आ जाती है दोस्तों, कौन सी? वर्ग। कौन सी आ जाती है? वर्ग। वर्ग को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो स्क्वायर। क्या कहते हैं? स्क्वायर कहते हैं। सबसे पहले स्क्वायर दिखता कैसा है? तो स्क्वायर आपको दिखेगा ऐसा। कैसा? लंबाई और चौड़ाई इसकी होगी बराबर। तो मैं पहले देखो भाई 4.4 का बना देता हूँ, ये लो। तो इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों ही कितनी है? 4.44 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके अंदर भी ये जो कोण होंगे ये 90 डिग्री ही होंगे, ठीक है। चारों कोण कितने होंगे? 90 डिग्री होंगे। साथ ही साथ इसके अंदर भी एक विकर्ण बनेंगे ही बनेंगे, तो ये दो विकर्ण बना देते हैं अपन। ये लो, एक विकर्ण बना दिया, क्लियर है। इसमें लंबाई और चौड़ाई जो है वो क्या होती है? बराबर होती है, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? तो वर्ग का क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? तो क्षेत्रफल हो जाएगा दोस्तों आपके भुजा का स्क्वायर, ठीक है। अरे भाई लंबाई और चौड़ाई और ऊंचाई होती क्या है? भुजाएं तो होती है। अब भुजा अगर बराबर है यानी लंबाई इक्वल टू चौड़ाई इक्वल टू ऊंचाई है, तो यहाँ आपने लंबाई चौड़ाई यूज हो रही है, ऊंचाई का काम है नहीं अभी। तो लंबाई और चौड़ाई बराबर है यानी लंबाई गुणा चौड़ाई करोगे तो भुजा का स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो ये इसके क्षेत्रफल का फॉर्मूला है। एक इसका क्षेत्रफल निकालने का तरीका ये भी है कि आप जो है इसका विकर्ण जो दे रखा है उस विकर्ण का स्क्वायर करिए और फिर डिवाइड 2 कर दीजिए। अगर आपको किसी वर्ग का क्षेत्रफल निकालना है और उसका केवल विकर्ण दे दिया तो आप क्या करोगे, विकर्ण का स्क्वायर करोगे और फिर आधा कर दोगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है। चलो फिर क्षेत्रफल के बाद में इसके परिमाप की अगर बात की जाए तो इसका परिमाप क्या होगा, तो परिमाप हो जाएगा 4 गुणा भुजा, ठीक है। जो इसकी भुजा होगी उसका 4 से गुणा कर देंगे। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्या था भाई, आयत में 2 गुना लंबाई प्लस चौड़ाई था, लंबाई चौड़ाई दोनों इक्वल है यानी 2 लंबाई, तो 2 लंबाई इंटू 2 4 भुजा, ठीक है। फिर अगर बात की जाए विकर्ण कैसे निकलेगा, तो विकर्ण बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो विकर्ण बराबर हो जाएगा अंडर रूट 2 इंटू भुजा का स्क्वायर, ठीक है। क्या हो जाएगा, 2 इंटू भुजा का स्क्वायर। क्लियर है बात, समझ में आ गई आप सभी लोगों के।
तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर। और दूसरा फॉर्मूला क्या है? विकर्ण का स्क्वायर बटे टू। परिमाप क्या होता है? चार इंटू भुजा। विकर्ण जो है अंडर रूट टू भुजा स्क्वायर आता है, तो आप इसको लिख सकते हो जो भी इसकी भुजा आएगी उसका गुणा किसके साथ में? रूट टू के साथ में, ठीक है। तो ये इसका विकर्ण हो जाएगा। क्लियर है? एक बात अब यहाँ पर जो मैं लिखवा रहा हूँ वो बहुत अच्छे से याद रखनी है। एक तो ये याद रखनी है कि विकर्ण पर बने, विकर्ण पर बने वर्ग का क्षेत्रफल पहले का दो गुना होता है। तो जो विकर्ण पर बने हुए वर्ग हैं, जैसे ये दो विकर्ण होंगे तो इन विकर्णों पर जो बना हुआ वर्ग होगा, ये जैसे विकर्ण है, अब इसके ऊपर अगर अपन जो है एक वर्ग बना देते हैं तो उस वर्ग का क्षेत्रफल जो है पहले से बने हुए वर्ग का दो गुना होगा। समझ में आ गई बात? क्लियर है? तो ये बात आपको याद रखनी है। अभी क्वेश्चन करेंगे तब इसका समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट आप लिखेंगे कि वर्ग जो है, वर्ग जो है उसे तो हम आयत कह सकते हैं, वर्ग को आयत कह सकते हैं, ठीक है, परंतु, परंतु आयत को वर्ग नहीं, वर्ग नहीं। क्लियर है बात? तो वर्ग जो है वो उसका क्षेत्रफल एक तो याद होना चाहिए, भुजा का स्क्वायर करोगे, विकर्ण का स्क्वायर अपॉन में टू करोगे, परिमाप होता है चार गुना भुजा, विकर्ण होता है भुजा इंटू रूट टू, विकर्ण पर बने हुए वर्ग का क्षेत्रफल पहले का दो गुना होता है। वर्ग को आयत कह सकते हैं, ठीक है, जो वर्ग होगा उसे आप आयत कह सकते हो आपकी इच्छा करें तो, लेकिन आप आयत को वर्ग नहीं कह सकते हो। क्लियर है बात? समझ में आ गई? यहाँ तक की बात मेरे हिसाब से आप सभी लोगों को समझ में आ चुकी होगी। यहाँ तक कि अगर कहीं पर भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हमने समतल आकृतियों के अंदर आयत और वर्ग की बात अब कर ली है कंप्लीट। अब अपन बात करेंगे त्रिभुजों के बारे में, ठीक है। तो अब अपन थर्ड नंबर पर जो आकृति आती है वो कौन सी आ रही है दोस्तों? त्रिभुज, ठीक है। चलो, तो तीसरी है त्रिभुज।
त्रिभुज को इंग्लिश में क्या कहोगे? ट्रायंगल। यानी अपन ने पहले चार भुजा वाली आकृतियों की बात कर ली है, अब अपन बात करने जा रहे हैं तीन भुजा वाली आकृति की, जिसके अंदर सबसे पहले अपन त्रिभुज की बात करें तो त्रिभुज बना देते हैं। ये अपने पास में है एक त्रिभुज, ठीक है। इस त्रिभुज में जहाँ पर आपके समकोण और कोण दोनों बनते हैं उसे हम कहते हैं आधार। क्या कहते हैं? आधार। इस आधार के ऊपर जो सीधी रेखा खड़ी होती है उसे हम क्या कहते हैं? लंब, यानी परपेंडिकुलर। और इस 90 डिग्री कोण के आगे जो सबसे बड़ी भुजा होगी इस समकोण त्रिभुज के अंदर, उसे हम क्या कहेंगे? कर्ण कहेंगे। अगर इसका नामकरण करें तो देखो भाई, इसका नाम दे देते हैं ए, ये बी और ये सी, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज की अपन सबसे पहले बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? समकोण त्रिभुज की। तो आप हेडिंग डालेंगे समकोण त्रिभुज, ठीक है। समकोण त्रिभुज को इंग्लिश में कहा जाता है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। तो अब बात करेंगे समकोण त्रिभुज के बारे में। त्रिभुज के अंदर अलग-अलग त्रिभुज होते हैं, आपको पता ही होगा इतना बेसिक तो थोड़ा सा, कि एक होता है समकोण त्रिभुज होते हैं, फिर एक होते हैं समद्विबाहु त्रिभुज होते हैं, एक समबाहु त्रिभुज होते हैं। तो अपन बात कर रहे हैं सबसे पहले समकोण त्रिभुज की, ठीक है। तो समकोण त्रिभुज के अंदर तो आपको केवल पाइथागोरस थ्योरम लगानी है, और पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, ठीक है। कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है? लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर होता है। इस बात को आपको एक तो अच्छे से याद रखना है। और इस समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या है? तो समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो होता है दोस्तों कितना? एक बटे दो गुणा आधार, एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई।
ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद में इसके अंदर दोस्तों अगर हम इस एक न्यू बता रहा हूं मैं आपको कॉन्सेप्ट, ये देखिएगा, और ये अगर हम वाइट कलर से लें तो देखो इस बी पॉइंट से अगर हम परपेंडिकुलर डालते हैं इस कर्ण के ऊपर, क्या करते हैं, कर्ण के ऊपर एक परपेंडिकुलर डालते हैं, इसका नाम दे दिया आपने बी पी। तो ये जो है क्या कहलाता है, बी पी शीर्ष लंब कहलाता है। ठीक है, तो ये लिख लेंगे आप शीर्ष लंब यानी बी पी, इसकी लंबाई शीर्ष लंब की लंबाई। तो शीर्ष लंब की लंबाई क्या होती है, तो शीर्ष लंब की लंबाई होती है जो इसका आधार है, आधार गुणा लंब बटे कर्ण, आधार गुणा लंब बटे कर्ण। समझ में आ गई बात। तो समकोण त्रिभुज यानी राइट एंगल ट्रायंगल, जिसके अंदर आपको याद रखना है कि जो सबसे बड़ी भुजा होगी उसे आप कर्ण कहोगे, हाइपोटेनियस, यानी कि जो एक 90 डिग्री एंगल बन रहा होगा उस भुजा को आप कह दोगे परपेंडिकुलर, और जिस भुजा पर कोण और 90 डिग्री दोनों बन रहे हैं आप उसे कहोगे बेस यानी आधार। हाइपोटेनियस का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस में बेस स्क्वायर। ठीक है, कर्ण स्क्वायर बराबर होता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। क्षेत्रफल इसका क्या होता है, तो एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। ठीक है, शीर्ष लंब जो है वो इसका क्या होता है, तो शीर्ष लंब की लंबाई होती है आधार गुणा लंबाई बटे कर्ण। क्लियर है। अब इसके अंदर आपके दिमाग में आ रहा होगा ऊंचाई क्या होती है, तो ऊंचाई जो है इसके परपेंडिकुलर की लेंथ को ही लिया जाता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल आप कैसे निकालोगे ये बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। समकोण त्रिभुज के बाद में दूसरा जो त्रिभुज आ जाता है अपने, वो आता है दोस्तों कौन सा, समद्विबाहु त्रिभुज, यानी दो भुजाएं जिसकी बराबर होगी। तो अब बात करेंगे समद्विबाहु त्रिभुज। तो समद्विबाहु त्रिभुज को इंग्लिश में क्या कहा जाता है, समद्विबाहु त्रिभुज को इंग्लिश में कहा जाता है आइसोस्केलन ट्रायंगल। ठीक है, आइसोस्केलस ट्रायंगल।
क्लियर है? चलिए तो अपन बात करेंगे अब किसकी, समद्विबाहु त्रिभुज की। समद्विबाहु त्रिभुज का बेसिकली मतलब है जिसकी दो भुजाएं बराबर हो, ऐसा त्रिभुज जिसकी क्या हो दोस्तों, दो भुजाएं बराबर हो। ठीक है, ये अपने पास में त्रिभुज आ गया, इसका नामकरण कर देते हैं ए, बी और सी। ठीक है, और ये भुजा मान लेते हैं कितनी है, ए है, ये कितनी है, बी है, और ये कितनी है, बी है। ठीक है, अब ये जो समद्विबाहु त्रिभुज है इसमें क्या होगा, दो भुजा समान। पहले तो ये लिख लो, दो भुजा समान होती है। समझ में आ गई बात। और इसके अंदर इसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, तो क्षेत्रफल, तो समद्विबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो दोस्तों फॉर्मूला तो त्रिभुज के क्षेत्रफल का वही रहता है, एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। ठीक है, अब लेकिन इस त्रिभुज के अंदर ऊंचाई कैसे निकालेंगे, तो इस त्रिभुज के अंदर ऊंचाई होती है यहाँ से ये वाली लो। ठीक है, तो ये जो है अपने पास में दो भागों में बांटेगी, A by two, A by two. Clear है, ये नब्बे डिग्री एंगल के साथ। ठीक, अब ये जब दो भागों में बांट रही है तो यहाँ पर ऊंचाई जो है वो क्या नाम हो जाएगा आपके, ये जो ए पी भुजा है ये इसकी ऊंचाई कहलाएगी। तो हम इसका जो है यहाँ पर इतने इतने त्रिभुज के अंदर पाइथागोरस थ्योरम लगाकर इसकी लेंथ निकालेंगे ए पी की। हमें डायरेक्ट इसका फॉर्मूला याद रखना है, वो आता है ए बटे चार under root four B square minus A square. समझ में आ गई बात। तो समद्विबाहु त्रिभुज यानी दो भुजाएं जिस त्रिभुज की बराबर होती है उसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, तो A by four under root four B square minus A square. ठीक है, और अगर इसी का एक अलग फॉर्मूला और दिया जाए, जो कि हीरोइंस का फॉर्मूला भी आप लोग पढ़ते हैं नाइन्थ या टेंथ क्लास के अंदर, वो हीरोइंस के फॉर्मूले के अकॉर्डिंग समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एस गुणा एस माइनस बी गुणा under root S minus A. ठीक है, अब यहाँ पर ये जो एस है ये क्या होता है, तो एस है अर्ध परिमाप क्या होता है? अर्ध परिमाप होता है। और ये जो बी है, ये बी क्या होती है दोस्तों? समान भुजा। ये बी क्या है? जो दो समान भुजाएं दे रखी है उसका मान, तो समान भुजा। और ए क्या है? जो असमान है। क्लियर है? तो समद्विबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? ए बटे चार under root four B square minus A square. इसी को आप हीरोइंस के अकॉर्डिंग अगर लिखना चाहें एस के फॉर्म में, यानी अर्ध परिमाप के रूप में, तो आप लिखेंगे S into S minus B under root S minus A, जहाँ पर बी है जो समान भुजा होगी, ए क्या है जो असमान भुजा है तीसरी वाली, और अर्ध परिमाप का मतलब है एस बराबर होता है A plus B plus C divide by two. Clear है? समझ में आ गई बात? तो ये है अपना समद्विबाहु त्रिभुज। क्या है ये? समद्विबाहु त्रिभुज है जो अपने यहाँ पर क्लियर होता है। अब जो अभी हमने पढ़ा इससे आगे एक त्रिभुज, वो था समकोण त्रिभुज। उस समकोण त्रिभुज के साथ में अगर वो समद्विबाहु त्रिभुज भी हो, यानी ऐसा त्रिभुज जो समकोण भी है, यानी एक डिग्री एक उसके पास में एंगल 90 डिग्री भी है और साथ ही साथ उसकी दो भुजाएं, कर्ण तो कभी बराबर हो नहीं सकता, तो लंब और आधार भी बराबर हो, तो ऐसा त्रिभुज जो होगा, जो ऐसा स्पेशल केस होगा, आप उसे क्या नाम देंगे? समद्विबाहु समकोण त्रिभुज। तो उसका क्षेत्रफल क्या होता है लिख लीजिए, समद्विबाहु, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज। किसकी बात करेंगे? समद्विबाहु समकोण त्रिभुज की बात करेंगे, यानी आइसोस्केलन राइट एंगल ट्रायंगल। ठीक है, और इसके अंदर क्या होगा बेसिकली, तो ये एक छोटा सा है केस है स्पेशल कि भाई अगर ऐसा हो जाए कि यही त्रिभुज है इसके अंदर, लेकिन ये जो है ये देखिए, ये देखिए ऐसा केस बन जाए कि भाई आपके जो है ये भी छः सेंटीमीटर हो जाए, ये कितनी है इसके अंदर छः सेंटीमीटर है और ये आपके है छः सेंटीमीटर, तो ये कितनी होगी? अरे तो ऑब्वियस ही बात है छत्तीस और छत्तीस बहत्तर, यानी सिक्स अंडर रूट टू होगी। क्लियर है? जब ऐसा केस बनता है कि ये आपके लंब और आधार बराबर हो जाए, तब आप इस त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या देंगे? तो तब आपके इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वो क्षेत्रफल क्या होगा, तो आप लिखेंगे क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई। आधार और ऊंचाई जो है भाई लंब और आधार दोनों बराबर है, यानी भुजा का स्क्वायर, यानी आ जाएगा क्या आ जाएगा दोस्तों, तो आ जाएगा ए अंडर रूट टू। कितना आ जाएगा क्षेत्रफल, ए अंडर रूट टू आ जाएगा। समझ में आ गई ना बात। तो आप ये कह सकते हैं कि आपके पास में भाई देखो भुजा बराबर है और बराबर भुजाएं हैं तो ए ए का स्क्वायर होगा, यानी ए का स्क्वायर, ठीक है। अब ए स्क्वायर बटे दो, ठीक है, एक सेकेंड एक सेकेंड, अच्छा ये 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 तो ये कुछ गड़बड़ कर दी अपन ने, यहाँ पर ये नहीं आएगा। यहाँ देखिएगा क्षेत्रफल तो जो है दोस्तों क्या हो जाएगा, एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई था। और आप लोगों को अगर इससे पता नहीं चल रहा है तो मैंने एक फॉर्मूला क्या लिखवाया था समद्विबाहु त्रिभुज के लिए, ए बटे चार under root four B square minus A square, ठीक है। वहाँ पर भी अगर आप ए रखेंगे तो आ जाएगा आंसर। तो इसका जो है क्षेत्रफल तो क्या आएगा, इसका क्षेत्रफल तो आ जाएगा दोस्तों ए स्क्वायर, यानी जो भुजा समान है उसका square divide by two, A square upon में टू आएगा, ठीक है, क्लियर है। और अगर इस त्रिभुज के परिमाप की बात की जाए, क्या परिमाप, तो परिमाप जो है वो क्या आएगा, तो वो आ जाएगा root two A multiply root two plus one. Clear है, ठीक है, समझ में आ गई ना बात। किसी प्रकार की मुझे नहीं लगता है अब कोई डाउट होगा। तो समद्विबाहु त्रिभुज और समकोण त्रिभुज और तीसरा केस समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, ये तीनों केस आपके समझ में आ गए होंगे। इनका क्षेत्रफल आपको पता चल चुका होगा, इनका परिमाप आपको पता चल चुका होगा, इनका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे ये पता होगा, और इसका डायग्राम कैसा बनेगा वो भी मैंने आपको बता दिया है। अब अपने लास्ट जो एक त्रिभुज बचा है वो त्रिभुज कौन सा है दोस्तों, तो तीसरा त्रिभुज आ जाता है समबाहु त्रिभुज। कौन सा त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज, ठीक है। समबाहु त्रिभुज का मतलब क्या है, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल। कौन सा, इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसमें कि तीनों की तीनों भुजाएं बराबर होगी। क्या होगी, तीनों की तीनों भुजाएं जो है त्रिभुज की बराबर होगी। क्लियर है, ये ऐसा बनेगा भाई। देखो जैसे ये भी बन रहा है six point eight, six point eight, six point eight, दस, ये लो, अब ये बन चुका है त्रिभुज 6.6 सेंटीमीटर भुजा वाला, इसकी तीनों भुजाएं बराबर है, ठीक है। तो ये जो अपने पास में त्रिभुज बना ये है आपका क्या, समबाहु त्रिभुज, जिसकी तीनों भुजाएं समान हो। क्या हो, तीनों भुजाएं समान। क्लियर है बात, समझ में आ गई ना। तो तीनों भुजाएं क्या होती है, समान होती है। अगर बात की जाए इसके परिमाप की, तो समबाहु त्रिभुज के परिमाप की जो वैल्यू है वो क्या होती है दोस्तों, थ्री इंटू भुजा, जो भी इसकी भुजा है उसका तीन गुना कर दो तो आपको समबाहु त्रिभुज का परिमाप मिल जाएगा, ठीक है। फिर बात की जाए अगर इसके ऊंचाई की, तो समबाहु त्रिभुज के ऊंचाई जो है, यानी ये वाली ऊंचाई, यही होगी ऊंचाई, तो ये देखिए ये ये जो इसकी ऊंचाई है वो क्या होगी, तो इसकी जो ऊंचाई होती है दोस्तों वो क्या होती है, वो होती है रूट थ्री अपॉन में टू इंटू ए। क्या होती है, root three by two into A. ये इसकी क्या है, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई है। और अगर इसी समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल की बात की जाए तो इसका जो क्षेत्रफल है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इसका क्षेत्रफल होगा रूट थ्री अपॉन में फोर मल्टीप्लाई विथ भुजा का स्क्वायर। क्या हो जाएगा, root three by four multiply with भुजा का स्क्वायर। ये है इसका क्या, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। और अगर आप अलग-अलग तरीकों से देना चाहें तो इसका ये भी होता है एक फॉर्मूला, क्या, तो जो इसकी ऊंचाई है उस ऊंचाई का आप कर दोगे स्क्वायर और फिर आप क्या करोगे, रूट थ्री से डिवाइड कर दोगे। और इसका एक फॉर्मूला पॉसिबल है, वो होता है अंतरलंबों का स्क्वायर। क्या होता है, अंतरलंबों का योग। और अंतरलंबों के योग का आप क्या कर दोगे, स्क्वायर करोगे और डिवाइड कर दोगे रूट थ्री से। समझ में आ गई बात। तो ये है अपने समबाहु त्रिभुज की पूरी की पूरी डिटेल। क्लियर है। अब अगर आप लोगों को एक जनरल त्रिभुज की बात की जाए जिसमें तीनों की तीनों भुजाएं अगर अलग-अलग दे रखी है तो आप क्या करोगे, तो उसके लिए एक हीरोइंस का फॉर्मूला डेवलप किया गया है जिसके अंदर आपको केवल क्या करना है, त्रिभुज का अर्ध परिमाप निकालना आना चाहिए, आप उसका क्षेत्रफल ऑटोमेटिक निकाल लेंगे।
तो वो मैं आपके सामने एक स्पेशल केस है जो आपको याद रहना चाहिए, वो बता देता हूँ। जैसे ये बना दिया, तो अब इसकी मान लो ये है ए भुजा, ये है बी भुजा, ये है सी भुजा। क्लियर है? तो यहाँ पर हीरोइंस के अनुसार अर्ध परिमाप जो होता है वो क्या हो जाएगा दोस्तों? भाई परिमाप क्या होता है पहले तो ये पता होना चाहिए। तो A plus B plus C, अर्ध परिमाप बोला है यानी A plus B plus C divide by two. Clear है? फिर इसके क्षेत्रफल की अगर बात की जाए तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होता है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए अर्ध परिमाप निकालो, फिर अर्ध परिमाप माइनस ए भुजा गुणा कर दो, अर्ध परिमाप माइनस बी भुजा गुणा कर दो, अर्ध परिमाप माइनस सी भुजा। क्लियर है बात? समझ में आ गई बात? क्लियर है आप सभी लोगों को? तो अब दोस्तों अपन ने अभी अभी क्या क्या पढ़ा है, अपन ने पढ़ा आयत के बारे में, वर्ग के बारे में और त्रिभुज के बारे में। तो आपने जो है दोस्तों समतल आकृतियों के क्षेत्रफल के अंदर लगभग पढ़ लिया है। अब आप लोगों को पढ़ना किसके बारे में है, तो अब हमें पढ़ना है वृत्त के बारे में और समांतर चतुर्भुज के बारे में, सम चतुर्भुज के बारे में और समलंब चतुर्भुज और चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो पढ़ना है। ठीक है, चलिए अब आप बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले अपन किसकी, तो सम षटभुज की बात करेंगे। ठीक है, तो आप अपनी कॉपी में लिखेंगे सम षष्ठभुज, यानी कि छह भुजाएं बराबर हो। क्या छह भुजाएं जो है, ऐसे अपन मतलब त्रिभुज की बात कर रहे हैं जो छह भुजाओं का हो, सम षटभुज हो। ठीक है, मतलब छह भुजाओं वाली आकृति की अपन बात कर रहे हैं, यानी छह समबाहु त्रिभुजों की बात कर रहे हैं। और इसे इंग्लिश में कहा जाता है सेक्टाइल। क्या कहा जाता है? सेक्टाइल कहते हैं। तो अपन बात करेंगे समषटभुज के बारे में। अब ये समषटभुज कैसा दिखता है, तो ये इस टाइप का दिखेगा। आपके सामने मैं रख रहा हूँ अभी, इसको देखिएगा। इसको थोड़ा सा ऐसे सुला देते हैं, ये लो। ठीक है, चलो अब इसके अंदर, इसके अंदर क्या कर देंगे, अब मिला देंगे। तो ये जो है इससे मिलेगी, फिर इसको इससे मिला देंगे और इसको इससे मिला देंगे। तो ये जो है दोस्तों अपने सामने क्या बन गया, ये है अपने समषटभुज, छह भुजाएं समान है इसके अंदर। ठीक है, ये छह की छह भुजाएं क्या है, समान है। तो जब इस समषटभुज की बात की जाए तो समषटभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? तो आप इसका क्षेत्रफल लिखेंगे। तो समषटभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है three under root three divide by two into भुजा का स्क्वायर। ठीक है, तो समषटभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? Three root three by two भुजा का स्क्वायर। समझ में आ गई बात? क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो ये है अपने समषटभुज की बात। इसी के साथ में मैं इसको ऊपर शिफ्ट कर रहा हूँ और इसी के नीचे एक और बता देता हूँ आपको। अब आपको केवल फॉर्मूले याद रखने हैं, ठीक है, डायरेक्ट फॉर्मूलों से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। बाकी मैं जब अभी क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाऊंगा तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। नेक्स्ट है अपना समांतर चतुर्भुज। क्या है दोस्तों? समांतर चतुर्भुज की अपन बात करेंगे। समांतर चतुर्भुज को इंग्लिश में कहा जाता है पैरेललोग्राम। क्या कहा जाता है? पैरेललोग्राम। ये लो, ठीक, चलो पैरेललोग्राम कैसा दिखता है? तो पैरेललोग्राम जो है दोस्तों आप लोगों को कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। ऐसा कैसा दिखेगा? इस टाइप का दिखाई देगा। इसके अंदर अपन बना देते हैं अब विकर्णों को। तो ये इसका एक विकर्ण आ गया और यहाँ से ये इसका दूसरा विकर्ण आ गया, ठीक है। और इसका नामकरण कर देते हैं। तो ये है ए, ये है बी, ये है सी, ये है डी। क्लियर है? इसके अंदर भी जैसे आयत के अंदर होता है आमने सामने की भुजाएं बराबर होगी, यानी ए डी बराबर होगी बी सी के, ए बी बराबर होगी सी डी के। क्लियर है? तो ये चतुर्भुज ऐसा होता है जिसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, साथ ही साथ आमने सामने की भुजाएं समांतर भी होती है। क्या होती है? समान होती है और समांतर भी होती है, उन्हें कहा जाता है समांतर चतुर्भुज। क्लियर है? आप आयत को समांतर चतुर्भुज कह सकते हो। क्या? आयत को आप समांतर चतुर्भुज कह सकते हो, लेकिन समांतर चतुर्भुज को आयत नहीं कह सकते। तो मैं यहाँ पर शॉर्टकट में लिख रहा हूँ कि आयत जो है उसे आप समांतर चतुर्भुज कह सकते हो, जबकि समांतर चतुर्भुज को आयत नहीं कह सकते। क्लियर है? तो आयत को समांतर चतुर्भुज कह सकते हैं, लेकिन समांतर चतुर्भुज को आयत नहीं कह सकते, क्योंकि आयत के चारों कोनों पर बने हुए जो कोण होते हैं उनका मान 90 डिग्री होता है, जबकि समांतर चतुर्भुज में 90 डिग्री नहीं होता है। ठीक है, समांतर चतुर्भुज के अगर क्षेत्रफल की बात की जाए तो समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, तो वो होता है आधार गुणा ऊंचाई। क्लियर है बात, समझ में आ गई बात? आधार गुणा ऊंचाई होती है। नेक्स्ट अगर इसके अंदर बात की जाए तो आपको एक पॉइंट जो है वो नोट डाउन करना है, और वो ये है कि समांतर चतुर्भुज का प्रत्येक विकर्ण उसे दो समान भागों में बांटता है। ठीक है, तो समांतर चतुर्भुज का प्रत्येक विकर्ण उसे दो समान भागों में, दो समान भागों में विभाजित करता है। क्लियर है बात, समझ में आ गई ना? तो ये है अपना समानांतर चतुर्भुज। ठीक है, पैरेललोग्राम चतुर्भुज या पैरेललोग्राम। तो पैरेललोग्राम के बारे में आपको समझ में आ गया होगा कि इसे आप आयत, आयत को तो आप समांतर चतुर्भुज कह सकते हो, लेकिन समांतर चतुर्भुज को आयत नहीं कह सकते। इसका क्षेत्रफल होता है आधार गुणा ऊंचाई। इसके अंदर जो विकर्ण है वो दो समान भागों में इसे बांटता है। नेक्स्ट अपने आ जाता है अब समचतुर्भुज। ठीक है, कौन आ जाता है दोस्तों? समचतुर्भुज। तो अब आप लिखेंगे समचतुर्भुज के बारे में। समचतुर्भुज को इंग्लिश में कहा जाता है रोम्बस। क्या कहा जाता है? रोम्बस कहा जाता है। ठीक है, चलिए अब ये रोम्बस कैसा होता है इसकी बात करते हैं। तो रोम्बस के अंदर बेसिकली क्या होगा कि इसकी जो है भुजाएं वो बराबर होगी। ये, ये एक सेकेंड, ये लीजिए, ये जो है अपने सामने क्या बन गया है दोस्तों, ये अपने सामने रोम्बस बनकर तैयार है, ठीक है। इस रोम्बस में भी क्या होंगे, विकर्ण बनेंगे, ये एक इधर और एक इधर, क्लियर है। अब इसका कर देते हैं अपन डिटेल में डिस्कशन। तो देखिए भाई, समचतुर्भुज यानी रोम्बस, रोम्बस यानी कि सभी भुजाएं और जो आमने सामने के कोण है, सम्मुख कोण है, वो भी समान हो, ठीक है। तो सभी भुजा व सम्मुख कोण समान, क्लियर है बात, समझ में आ गई आपको। तो सभी भुजाएं और जो सम्मुख कोण है वो क्या होंगे दोस्तों, समान होते हैं। अगर समचतुर्भुज के क्षेत्रफल की बात की जाए तो समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, तो वो होगा एक बटे दो गुणा इसके जो विकर्ण है उन विकर्णों का विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप लोगों के। तो समचतुर्भुज यानी सभी भुजाएं और सम्मुख कोण समान होंगे, क्षेत्रफल इसका होता है एक बटे दो गुणनफल विकर्णों का, ठीक है। और इसमें यह भी बात याद रखनी है कि ये जो विकर्ण होते हैं ये विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। विकर्ण समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, समद्विभाजित करते हैं। समझ में आ गई बात, क्लियर है। तो ये था अपना क्या दोस्तों, समचतुर्भुज। क्लियर है आप सभी लोगों के लिए, क्लियर है ना। तो अब दोस्तों अपने जो बचा है वो है एक तो चतुर्भुज और एक बचा है वृत्त, और फिर अपन बात करेंगे घन, घनाभ और उसके प्रश्नों की। तो वो पूरा का पूरा पोर्शन मैं अगली वीडियो के अंदर एक साथ कवर कर दूंगा, ठीक है। तो आज अपन जो है इसी क्लास को यहीं पर स्टॉप कर रहे हैं और आप सभी लोगों को बहुत बहुत हार्दिक दिल की गहराई से धन्यवाद कि आप सभी लोगों का प्यार इसी तरह बना रह रहा है। बस ये प्यार जो है यूं ही बढ़ाते रहे, ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक पहुंचाते रहें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को सहायता मिले। क्योंकि जब मेरे पास में कमेंट आ रहे हैं, कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो कह रहे हैं सर मैं मतलब नेट भी दूसरों के वाईफाई से कनेक्ट करके ले रहा हूँ, वीडियो डाउनलोड करके पढ़ रहा हूँ। तो ऐसी जब एक कमेंट आ जाती है तो मुझे दिल को बहुत सुकून मिलता है कि चलिए मैं उस विद्यार्थी तक पहुँचा हूँ जो विद्यार्थी रियली गरीब था। तो मैं ऐसी ही कोशिश कर रहा हूं कि आप सभी लोग rajasthan के उन सभी गरीब विद्यार्थियों तक पहुंचा दें, तो अपना जो है दोस्तों जो उद्देश्य है वो साकार हो जाएगा। और मिलेंगे अब अगली क्लास के अंदर क्वेश्चंस और रिमेनिंग पूरे पोर्शन के साथ में, और अगला वीडियो एक ही वीडियो लाया जाएगा, वन शॉट स्टॉप सॉल्यूशन होगा।
वो एक वीडियो देखते ही आपका ये पूरा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। जय हिंद, जय Bharat, love you all of you, take care and please share with your friends.